आज़ाद भारत में जब प्रधानमंत्री चुनने के लिए वोट हुए तो पंडित जवाहरलाल नेहरू पहली पसंद नहीं थे। इसमें कुल तीन लोग थे जिनको वोट मिले। पहले नंबर पर थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू तीसरे नंबर पर थे। नंबर दूसरे पर पसंद जो थी वो थी जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी का नाम दूसरे पायदान पर रहा था। हालांकि सरदार वल्लभ भाई पटेल और जेबी कृपलानी को किनारे कर गांधी जी के इंटरफेरेंस से पंडित जवाहरलाल नेहरू को प्रधानमंत्री बना दिया गया था। नमस्कार, गौरवगाथा के इस एपिसोड में आप सबका स्वागत। मैं हूं राम प्रकाश राय और आज के इस अंक में बात जेबी कृपलानी की। जेबी कृपलानी का जन्म 11 नवंबर 1888 को हैदराबाद सिंध में हुआ था। शिक्षा दीक्षा वहीं शुरू हुई। इनके पिता काका भगवान दास तहसीलदार थे। सिंध में स्थानीय शिक्षा की शुरुआत के बाद फिर बॉम्बे में आगे की पढ़ाई हुई। उसके बाद इन्होंने फर्गूसन कॉलेज, जो समय बाल गंगाधर तिलक और उनके साथियों ने बनाया था, वहाँ से इन्होंने एमए की पढ़ाई की। इतिहास और अर्थशास्त्र में इन्होंने अपनी उच्च शिक्षा प्राप्त की। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने अध्यापन कार्य को चुना और साल 1912 में बिहार के मुजफ्फरपुर के ग्रियर्स भूमिहार ब्राह्मण कॉलेज से इन्होंने अध्यापन की शुरुआत की। वहाँ ये अंग्रेजी और इतिहास पढ़ाने लगे। साल 1917 तक इन्होंने वहाँ अपनी सेवाएं दी। इसके बाद ये बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में शिक्षण कार्य के लिए चले गए। उस समय इसी दौरान महात्मा गांधी ने चंपारण आंदोलन की शुरुआत की, जो चंपारण सत्याग्रह शुरू हुआ था, और यहीं से जेबी कृपलानी महात्मा गांधी के संपर्क में आ गए। जब महात्मा गांधी से इनका संपर्क हुआ, फिर उस समय जब महात्मा गांधी ने गुजरात विद्यापीठ बनाया, तो गांधी विद्यापीठ बनाया, तो ये गांधी विद्यापीठ गुजरात के प्राचार्य बने। ये साल 1920 की घटना है। 1920 में ये वहाँ पे प्राचार्य बने गए और वहीं से इन्हें जेबी कृपलानी की जगह पर लोग आचार्य कृपलानी के नाम से जानने लगे। आचार्य कृपलानी वहाँ 1927 तक रहे। 27 तक इन्होंने वहाँ पे नौकरी की। उसके बाद ये 27 में इन्होंने वहाँ से नौकरी छोड़ दी और आगे का जो जीवन था वो पूर्ण रूप से स्वाधीनता संग्राम और जो गांधी जी के कार्य थे उनको आगे बढ़ाने के लिए करने लगे। ये अपनी पूरी सेवाएं उसमें इन्होंने खुद को समर्पित कर दिया। स्वाधीनता संग्राम और गांधी जी के काम जो थे, गांधी जी को लोगों के प्रति जो लोगों को जागरूक करने का और उनके साथ देशाटन का जो काम था वो उसमें पूरी तरह समर्पित हो गए।
जो आज हम गांधी आश्रम देखते हैं, इसकी नींव जीवतराम भगवान दास कृपलानी ने ही रखी थी। उस समय खादी और ग्राम उद्योग को बढ़ावा देने के लिए और उसे फिर से स्थापित करने के लिए इन्होंने ये गांधी आश्रम संस्था को बनाया, उत्तर प्रदेश में इसकी शुरुआत की। जो गांधी जी ने हरिजन उद्धार के लिए जो देश भर का भ्रमण किया, देश के तमाम हिस्सों का दौरा किया, इन सारे हिस्सों में, इन सारे दौरों में कृपलानी गांधी जी के साथ रहे और हर जगह पर लोगों से सीधा सीधा इन्होंने संवाद स्थापित किया। उसका नतीजा ये हुआ कि जेबी कृपलानी को बहुत तेज़ी से जनमानस में भी लोकप्रियता मिली। इसी बीच नमक सत्याग्रह, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सारे आंदोलन होते रहे। इन सब में गांधी जी के साथ ये सीधे तौर पे सम्मिलित हुए, इन्होंने उसमें हिस्सा लिया और इसकी वजह से इन्हें बार बार कई बार जेल जाना पड़ा, कई बार ये जेल गए। 1936 में इनके जीवन में एक नया मोड़ आया। उसके पहले ये माना जाता था कि आचार्य कृपलानी पूरी तरह से जो है देश सेवा में समर्पित हैं और शादी ब्याह जैसे चक्कर में, शादी ब्याह जैसे झंझटों में ये नहीं पड़ सकते हैं। 1936 का जो दौर आया, वहाँ ये विवाह बंधन में बंधे। उनके विवाह बंधन में बंधने की भी एक अलग कहानी है। ये उस समय इनका विवाह हुआ जब जो बीएचयू में जहाँ इनकी भेंट हुई सुचेता कृपलानी से और गांधी जी के सानिध्य में रहते हुए इन दोनों लोगों का प्रेम पनपा। जब गांधी जी तक इस बात की खबर पहुँची तो गांधी जी भी खुद भी विस्मित रह गए थे। जो सुचेता कृपलानी थी वो बीएचयू के महिला विद्यापीठ के शिक्षक थीं और जब भी भी जेबी कृपलानी बनारस जाते तो एक बार अपने विभाग में ज़रूर जाया करते थे और वहीं इनकी भेंट वहाँ पर इनसे हुई थी। जो विवाह था इनका, जब प्रेम विवाह के लिए जब इन दोनों लोगों ने अपने परिवारों में सूचनाएँ दी तो दोनों के परिवार में इनका खूब विरोध हुआ। हालाँकि जिस समय इनका विवाह हुआ, ये दोनों लोगों के उम्र का जो अंतर था वो 20 वर्षों का था। जेबी कृपलानी उस वक्त 48 वर्ष के थे और सुचिता उस वक्त 28 वर्ष की थी। सबसे बड़ी बात यह थी कि गांधी जी ने खुद भी इनके विवाह का विरोध किया था। गांधी जी ने जेबी कृपलानी से कहा था कि आप ऐसा मत करिए, आप ऐसा करके मेरा दायां हाथ उखाड़ देंगे। हालाँकि इस बात, ये बात जेबी कृपलानी को चुभी थी, जेबी कृपलानी को ये बात बुरी लगी थी, उन्हें ऐसा लगने लगा था कि गांधी जी अब उनके व्यक्तिगत निजी जीवन में हस्तक्षेप कर रहे हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए।
उस वक्त सुचेता कृपलानी ने ही उन्हें संभाल संभाला था और फिर उन्होंने गांधी से भी बात किया था। गांधी से इस संबंध में उन्होंने बात किया था कि आप ऐसा न सोचें, बल्कि ये सोचें कि आपको एक साथ स्वाधीनता संग्राम के लिए दो कार्यकर्ता मिलेंगे। हालांकि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इनके विवाह का समर्थन किया। बहरहाल इन दोनों का विवाह हुआ और दोनों लोगों ने संयुक्त रूप से राजनीति और स्वाधीनता संग्राम में हिस्सेदारी की, एक साथ उसमें लगे रहे। 1935 से लेकर 1945 तक आचार्य कृपलानी कांग्रेस के महासचिव के रूप में अपनी सेवाएं देते रहे। चूँकि ये ऐसी प्रतिभाओं के धनी थे जिसकी वजह से कांग्रेस में ये बहुत तेज़ी से लोकप्रिय हुए, बहुत कम समय में ही ये महासचिव तक पहुंच गए और इन्होंने 10 वर्ष तक वहां पर अपनी सेवाएं दी। इसके बाद साल 1946 का जब दौर आया तो इन्हें कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। मेरठ में अधिवेशन हुआ, मेरठ से वहां से ये कांग्रेस अध्यक्ष चुन लिए गए। और साल उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश आज़ाद हो गया तो वहाँ से फिर कांग्रेस और इनका साथ छूट गया। साल उन्नीस सौ सैंतालीस में इन्होंने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से अपना इस्तीफा दे दिया और इसके वजह जो थे वो वजह बने पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल से इनका जो वैचारिक मतभेद था वो वैचारिक मतभेद उसकी वजह थी, उसकी वजह बनी। आज़ाद भारत में सरकार का गठन उसकी वजह बना, कांग्रेस का जो गठन था वो उसकी वजह बना कि कांग्रेस कैसे गठित हो और क्या-क्या वो देखे। वहाँ कांग्रेस पार्टी के सदस्यों में इनके प्रस्ताव से भिन्नता हो गई जिसकी वजह से इन्होंने इस्तीफा दे दिया। बहरहाल आचार्य कृपलानी और कांग्रेस का साथ उन्नीस सौ सैंतालीस में छूट गया। इसके बाद इन्होंने किसान मजदूर प्रजा पार्टी बनाई, राजनीति में सक्रिय रहे, किसान मजदूर मजदूर प्रजा पार्टी बनाई, चुनाव लड़े, सांसद हुए। कुछ समय के बाद इन्होंने अपनी पार्टी का भारत की समाजवादी पार्टी में विलय कर लिया और एक नई पार्टी का गठन हुआ, नाम रखा गया प्रजा समाजवादी पार्टी, जिसका नेतृत्व किया था राम मनोहर लोहिया ने। राम मनोहर लोहिया उस वक्त बड़ा नाम थे और इनके साथ जुड़ करके हालांकि आचार्य कृपलानी भी बड़े नामों में से एक शुमार थे और दोनों राजनीतिज्ञ एक हो गए। उन्नीस सौ चौवन तक ये प्रसपा के साथ रहे। उन्नीस सौ चौवन से में इन्होंने फिर प्रसपा से भी इस्तीफा दे दिया और उसके बाद फिर ये किसी दल से जुड़े नहीं रहे, ये आत्मनिर्भर रहे हमेशा। 1977 में जब जनता दल की सरकार बनी तो जो मुख्य भूमिका निभाने वाले लोग थे उनमें से एक जेबी कृपलानी भी थे। उस सरकार को बनाने में जेबी कृपलानी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
देश में समाजवाद की जड़ें को फैलाने का काम इन्होंने शुरू किया था और फिर आगे इनके तमाम साथी हुए जो इन्होंने उसको आगे बढ़ाया। देश स्वाधीनता संग्राम से लेकर देश आज़ादी तक, कांग्रेस के गठन तक, देश की सरकार बनने तक तमाम तरीके से ये देश के लिए समर्पित रहे। इन्होंने कई नए शिखर, नए आयाम बनाए। 19 मार्च साल 1982 को चौरानवे वर्ष की अवस्था में जेबी कृपलानी का निधन हो गया। जेबी कृपलानी समाजवाद के झंडा बरदार थे। इन्होंने कांग्रेस में रहते हुए जो काम किए, फिर इन्होंने गांधी जी को विचारों को कांग्रेस छोड़ने के बाद भी आगे बढ़ाते रहे और तमाम कई तरीके के अलग अलग काम अलग अलग चीज़ें इन्होंने स्थापित किया और खादी के प्रचार प्रसार और गांधी आश्रम की स्थापना जैसे कामों के लिए इन्हें हमेशा याद किया जाता रहेगा। धन्यवाद।